नमस्कार, Sansad Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर जोशी और आइए सबसे पहले बात करते हैं लोकसभा की। लोकसभा में पिछले कई दिनों से गतिरोध बने रहने के बाद बृहस्पतिवार को दिल्ली में अधिकारियों के स्थानांतरण एवं पद स्थापना से जुड़े विधेयक पर विस्तृत चर्चा हुई। बाद में सदन ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक 2023 को मंजूरी प्रदान कर दी। इससे पहले गृह मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक 2023 को चर्चा एवं पारित होने के लिए निचले सदन में रखा। अधिकांश विपक्षी दलों ने दिल्ली सेवा विधेयक को संघीय ढांचे पर हमला करार देते हुए कहा कि केंद्र सरकार मनोनीत लोगों के माध्यम से निर्वाचित सरकार की सत्ता पिछले दरवाजे से हथियाना चाहती है। विपक्षी दलों ने विधेयक को अलोकतांत्रिक और असंवैधानिक बताते हुए कहा कि इससे दिल्ली सरकार शक्तिहीन हो जाएगी, ऐसे में क्या सब कुछ नौकरशाही ही चलाएगी। वहीं केंद्र में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली को दुनिया के सामने आदर्श राजधानी के रूप में प्रस्तुत करने के लिए विधेयक को जरूरी बताया। उसने कहा कि जब दिल्ली में सड़कों, अस्पतालों, स्कूलों और अन्य विकास कार्यों के लिए केंद्र धन देता है तो यहाँ व्यवस्था बिगड़ने पर उससे हस्तक्षेप करने का भी अधिकार है। लोकसभा में राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक 2023 चर्चा एवं पारित होने के लिए पेश करते हुए गृहमंत्री अमित शाह ने कहा कि 2015 में दिल्ली में एक ऐसे दल की सरकार आई जिसका मकसद सेवा करना नहीं बल्कि झगड़ा करना है। इस संबंध में कुछ महीने पहले केंद्र द्वारा लागू अध्यादेश की जगह लेने के लिए विधेयक रखते हुए उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ तिरानबे के बाद दिल्ली में कभी कांग्रेस और कभी भाजपा की सरकार आई। शाह ने कहा कि यहाँ अनेक पार्टियों की सरकार रही, मिलीजुली सरकारें भी रहीं, मगर राष्ट्र सेवा और जनसेवा करने में किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आई। गृहमंत्री ने कहा कि दिल्ली की वर्तमान सरकार को समस्या स्थानांतरण और पदस्थापना के अधिकार को लेकर नहीं है, बल्कि इन्होंने जो बंगला बनाया है और जो भ्रष्टाचार हो रहा है, विजिलेंस को नियंत्रण में लेकर उसके सत्य को छिपाना इनका मकसद है। शाह ने विपक्ष के सदस्यों से अपील की कि वो गठबंधन के बजाय दिल्ली के बारे में सोचकर समर्थन या विरोध करें, क्योंकि गठबंधन होने के बाद भी पूर्ण बहुमत से नरेंद्र मोदी ही अगली बार प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। चर्चा की शुरुआत करते हुए कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि केंद्र की मौजूदा सरकार दिल्ली के साथ बार बार छेड़छाड़ कर रही है। उन्होंने कहा, ये दिल्ली है, दिल्ली हमारा दिल है, दिल्ली के साथ बार बार छेड़छाड़ क्यों की जा रही है।
चौधरी ने कहा, अगर सरकार दिल्ली में इस तरह की छेड़छाड़ करेगी तो आगे दूसरे राज्यों में भी ऐसा ही होगा। संघीय ढांचे के साथ इसी तरह छेड़छाड़ होती रही तो हिंदुस्तान तबाह हो जाएगा। चौधरी ने कहा कि अगर संघीय ढांचे की रक्षा नहीं की गई तो देश नहीं बचेगा। चर्चा में हिस्सा लेते हुए भाजपा के रमेश बिधूड़ी ने कहा कि दिल्ली में सभी देशों के दूतावास हैं, सभी राज्यों के भवन हैं। उन्होंने कहा कि दिल्ली में अनेक विदेशी प्रतिनिधि आते हैं और यदि उनके सामने राजधानी की अच्छी तस्वीर पेश करनी है और देश को शर्मिंदगी से बचाना है तो ये विधेयक जरूरी है। बिधूड़ी ने कहा कि कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जैसे अनेक विपक्षी दलों के नेताओं पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाने वाले दिल्ली के मुख्यमंत्री अब इनके साथ मिल गए हैं। जेडीयू अध्यक्ष और सदन में पार्टी के नेता राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने चर्चा में भाग लेते हुए कहा कि केंद्र सरकार दिल्ली में बैकडोर शासन चाहती है। सिंह का कहना था कि अध्यादेश लाने की जरूरत क्यों पड़ी, जबकि सरकार ने उच्चतम न्यायालय में पुनर्विचार याचिका दायर की थी। विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए कहा कि संसद को दिल्ली के संबंध में कानून बनाने का पूर्ण अधिकार है और जब दिल्ली में सड़कों, अस्पतालों, स्कूलों और अन्य विकास कार्यों के लिए केंद्र धन देता है तो यहाँ व्यवस्था बिगड़ने पर उसे हस्तक्षेप करने का भी अधिकार है। लेखी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा कि सादा वेशभूषा धारण करते करते एक, एक आम आदमी कैसे शीश महल का निवासी बन गया। कई करोड़ रुपए का घोटाला करके राजधानी में ऐसी जगह पर बंगला बनवाया गया जहां एक ईंट भी रखने की अनुमति नहीं है। चर्चा में भाग लेते हुए Indian Union Muslim League IUML के सांसद अब्दुल समद समदानी ने कहा कि दिल्ली से जुड़ा विधेयक गलत नीयत से लाया गया है और ये नकारात्मक विधेयक संविधान के खिलाफ है। भाजपा के मनोज तिवारी ने कहा कि 11 मई को उच्चतम न्यायालय का आदेश आया तो दिल्ली की सरकार ने तत्काल सतर्कता अधिकारी का तबादला कर दिया। तिवारी ने कहा कि यह विधेयक दिल्ली की खुशियों का विधेयक है, दिल्ली के गरीबों, झुग्गीवासियों और महिलाओं की भलाई के लिए है। रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी के एन के प्रेमचंद्रन ने कहा कि ये विधेयक असंवैधानिक है और इसमें संघीय ढांचे पर प्रहार किया गया है। आम आदमी पार्टी के सुशील कुमार रिंकू ने कहा कि इस विधेयक में संघीय ढांचा बर्बाद होगा और भीमराव अंबेडकर की सोच खत्म हो जाएगी। इसके बाद में लोकसभा ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक 2023 को मंजूरी प्रदान की। गृहमंत्री अमित शाह के जवाब के बाद सदन ने ध्वनिमत से इस विधेयक को स्वीकृति दी। इस बीच लोकसभा अध्यक्ष के आसन के सामने कागज फाड़कर फेंकने के लिए आम आदमी पार्टी के सदस्य सुशील कुमार रिंकू को मानसून सत्र की शेष अवधि के लिए निलंबित किया गया। सरकार ने बृहस्पतिवार को लोकसभा में विपक्षी सदस्यों के विरोध के बीच डिजिटल व्यक्तिगत डाटा संरक्षण विधेयक पेश किया। विधेयक को और विचार विमर्श के लिए संसद की स्थायी समिति को भेजे जाने की विपक्षी सदस्यों की मांग के बीच इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसे सदन में पेश किया।
उन्होंने विधेयक पेश करते हुए कुछ सदस्यों की इस धारणा को खारिज कर दिया कि ये एक धन विधेयक है। उन्होंने कहा कि ये एक सामान्य विधेयक है। सदन में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी और पार्टी सदस्यों मनीष तिवारी एवं शशि थरूर आदि ने विधेयक का विरोध किया। उन्होंने कहा कि इसमें निजता का अधिकार जुड़ा है और सरकार को जल्दबाजी में ये विधेयक नहीं लाना चाहिए। विधेयक पेश किए जाने का विरोध करते हुए कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि इस विधेयक के माध्यम से सूचना का अधिकार और निजता के अधिकार को कमतर करने का प्रयास किया गया है। विधेयक के उद्देश्यों एवं कारणों में कहा गया है कि डिजिटल माध्यम ने आर्थिक व्यवहार के साथ सामाजिक व्यवहारों को भी परिवर्तित कर दिया है। व्यक्तिगत डाटा का सेवाओं और अन्य प्रायोजनों के लिए उपयोग एक सामान्य पहलू बन गया है। इसमें कहा गया है कि इस परिप्रेक्ष्य में डिजिटल अर्थव्यवस्था की रीति के लिए व्यक्तिगत डाटा संरक्षण एक पूर्व अपेक्षा बन गई है। ऐसे में ऐसा विधान लाने की आवश्यकता है जो उपयोगकर्ताओं के निजी डाटा का संरक्षण एवं सुरक्षा का उपबंध करता हो। डिजिटल व्यक्तिगत डाटा संरक्षण विधेयक 2023 व्यक्तियों को उनके निजी डाटा की संरक्षा के अधिकार प्रदान करता है। और आइए अब बात करते हैं राज्यसभा की। राज्यसभा ने मणिपुर की स्थिति पर चर्चा कराने की मांग कर रहे विपक्षी दलों के बहिर्गमन के बीच आज तीन विधेयकों, अपतटीय क्षेत्र खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023, प्रेस और पत्रिका पंजीकरण विधेयक 2023 और अधिवक्ता संशोधन विधेयक 2023 को ध्वनिमत से पारित कर दिया। भोजनावकाश के बाद सभापति जगदीप धनखड़ ने जैसे ही सदन में विधेयक पर चर्चा शुरू कराई, विपक्षी सदस्यों ने मणिपुर की स्थिति पर चर्चा कराने की मांग की। उनकी मांग न माने जाने के कारण समूचे विपक्ष के सदस्य कुछ देर नारेबाजी करने के बाद सदन से बहिर्गमन कर गए। सदन ने संक्षिप्त चर्चा के बाद खनिज क्षेत्र में सुधारों को आगे बढ़ाने वाले अपतटीय क्षेत्र खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 को ध्वनिमत से पारित कर दिया, जिससे इस पर संसद की मुहर लग गई, क्योंकि लोकसभा इसे पहले ही पारित कर चुकी है। खान मंत्री प्रहलाद जोशी ने विधेयक पर हुई संक्षिप्त चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि समुद्री क्षेत्रों में खनन का विनियमन करने वाले इस विधेयक को 2002 के अधिनियम में संशोधन के लिए लाया गया है। उन्होंने कहा कि विधेयक में पर्यावरण, जैव विविधता और खनन क्षेत्रों के आसपास रहने वाले लोगों के हितों को ध्यान में रखते हुए विशेष प्रावधान किए गए हैं। उन्होंने कहा कि खनन प्रक्रिया के संबंध में राज्य सरकारों और संबद्ध मंत्रालयों के साथ भी विस्तार से विचार विमर्श किया जाएगा। उन्होंने कहा कि समुद्री क्षेत्रों में खनन केवल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर के अनेक देशों में पहले से ही हो रहा है। उन्होंने कहा कि भविष्य की जरूरतों को देखते हुए अब भारत ने भी समुद्री खनिज संसाधन के दोहन का दायरा बढ़ाने और महत्वपूर्ण खनिजों के खनन का निर्णय लिया है। उन्होंने कुछ सदस्यों के संदेह को दूर करते हुए कहा कि परमाणु खनिजों के खनन का कार्य सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के अधीन ही रहेगा और यदि निजी क्षेत्र को किसी ब्लॉक में परमाणु खनिज का पता चलता है तो ये ब्लॉक सरकारी कंपनी को सौंप दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ब्लॉकों का आवंटन पूरी पारदर्शी प्रक्रिया के जरिए नीलामी के माध्यम से किया जाएगा।
उन्होंने कहा कि विधेयक में निजी क्षेत्र की भागीदारी का भी प्रावधान किया गया है, लेकिन साथ में एक सख्त नियम ये भी बनाया गया है कि यदि कोई कंपनी ब्लॉक में चार वर्ष तक खनन कार्य शुरू नहीं करती है तो उसकी लीज रद्द कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि भविष्य की ज़रूरतों को देखते हुए देश को लिथियम के साथ साथ कोबाल्ट और निकल जैसे खनिजों की भी बड़ी मात्रा में ज़रूरत है। विधेयक में समुद्री क्षेत्र में खनन के लिए 30 वर्ष की लीज देने का प्रावधान है। इस लीज को 20 वर्ष तक बढ़ाए जाने की अनुमति दी जा सकती है। विधेयक में निजी कंपनियों को लीज और खनन लाइसेंस देने का भी प्रावधान किया गया है। लीज और लाइसेंस नीलामी के जरिए प्रतिस्पर्धी बोली के आधार पर दिए जाएंगे। विधेयक में उन अपतटीय क्षेत्रों को खनन के लिए आरक्षित करने का प्रावधान है जो किसी परिचालन अधिकार के तहत नहीं आते हैं। इसके अलावा खनिज संसाधनों के दोहन की प्रक्रिया, खनन के प्रतिकूल प्रभावों से निपटने और किसी आपदा की स्थिति में राशि का भुगतान करने के लिए एक अपतटीय क्षेत्र खनिज न्यास की स्थापना का प्रावधान किया गया है। सरकार ने विधेयक में लाइसेंस के बिना की जाने वाली खनन गतिविधियों पर पाँच वर्ष तक की कैद और पाँच लाख से दस लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया है। विधेयक पर हुई चर्चा में हिस्सा लेते हुए बीजू जनता दल के सस्मित पात्रा ने कहा कि परमाणु खनिजों के खनन का कार्य केवल सरकारी कंपनियों को ही दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि विधेयक में गैर कानूनी खनन गतिविधियों के लिए सख्त नियम स्वागत योग्य कदम है। अन्ना द्रमुक के डॉक्टर एम थम्बीदुरई ने कहा कि ये विधेयक बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे राष्ट्रीय खनिज संसाधन के दुरुपयोग पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी। वाईएसआर कांग्रेस के पी विजय साई रेड्डी ने विधेयक का समर्थन करते हुए कहा कि इसके साथ ही देश में समुद्र तल पर खनन के लिए भी अलग से एक नीति बनाई जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि समुद्री क्षेत्रों में खनन के दौरान आसपास रहने वाले लोगों के हितों का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। बहुजन समाज पार्टी के रामजी ने कहा कि समुद्री क्षेत्रों में खनन का वहां रहने वाले लोगों और पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। उन्होंने कहा कि इससे जैव विविधता भी प्रभावित होगी और मछुआरों की आजीविका पर भी असर पड़ेगा। देश में पत्र और पत्रिकाओं के पंजीकरण की प्रक्रिया को सरल और ऑनलाइन बनाने वाले विधेयक प्रेस और पत्रिका पंजीकरण विधेयक 2023 को भी आज राज्यसभा ने ध्वनिमत से पारित कर दिया। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि ये विधेयक ब्रिटिश शासन के समय के अठारह सौ सड़सठ के कानून की जगह लाया गया है। उन्होंने कहा कि इसका एक प्रमुख उद्देश्य गुलामी की मानसिकता और पत्र पत्रिकाओं के पंजीकरण की जटिल प्रक्रिया से मुक्ति पाना भी है। उन्होंने कहा कि उस समय अंग्रेजों ने ये कानून प्रेस पर अंकुश लगाने के लिए बनाया था, जबकि अब मोदी सरकार प्रेस की स्वतंत्रता को बरकरार रखने और नियमों की जटिलता को समाप्त करने के लिए लाई है।
उन्होंने कहा कि पहले के कानून में पत्र या पत्रिका के पंजीकरण के लिए आठ चरणों से गुजरना होता था, जबकि नए विधेयक में पंजीकरण के लिए केवल एक ही चरण होगा और उसके लिए भी न तो जिला मजिस्ट्रेट के सामने व्यक्तिगत रूप से जाना होगा और न ही समाचार पत्रों के रजिस्ट्रार के पास जाना होगा। उन्होंने कहा कि जहां पहले के कानून में पत्र पत्रिका के पंजीकरण में दो से तीन वर्ष का समय लगता था, अब ये कार्य दो से तीन महीने में हो जाएगा। उन्होंने कहा कि यदि जिला मजिस्ट्रेट किसी आवेदन पर दो महीने तक कार्यवाही नहीं करते हैं तो समाचार पत्र रजिस्ट्रार उनके आवेदन की प्रक्रिया पर स्वयं आगे कार्यवाही कर पंजीकरण कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि विधेयक में पत्र पत्रिका के पंजीकरण के लिए जिला मजिस्ट्रेट के समक्ष किसी तरह का घोषणा पत्र देने की जरूरत भी समाप्त कर दी गई है। सूचना और प्रसारण मंत्री ने कहा कि विधेयक का मसौदा तैयार करने के समय राज्यों के साथ भी व्यापक विचार विमर्श किया गया है। उन्होंने कहा कि विधेयक का एक उद्देश्य छोटी मोटी गलतियों के लिए अपराधों को समाप्त कर पारदर्शिता लाना और कारोबार सुगमता को बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि यदि कोई व्यक्ति बिना अनुमति के पत्र या पत्रिका का प्रकाशन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई का प्रावधान किया गया है। ऐसे व्यक्ति को पहले नोटिस देकर छह महीने में जवाब मांगा जाएगा और यदि वो कोई जवाब नहीं देता है तो उसके खिलाफ उचित कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि विधेयक में सख्त प्रावधान किया गया है कि आतंकवाद या गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल व्यक्तियों को समाचार पत्र या पत्रिका के पंजीकरण की अनुमति नहीं दी जाएगी। विदेशी समाचार पत्रों को भारत में पंजीकरण के लिए सरकार से पहले जरूरी अनुमति लेनी होगी। उन्होंने कहा कि यदि कोई व्यक्ति दैनिक पत्र का पंजीकरण कराता है और वर्ष में आधे दिन ही उसका प्रकाशन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। विधेयक में अनियमितताओं के लिए प्रकाशक पर पाँच लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है। ठाकुर ने कहा कि पंजीकरण के लिए ऑनलाइन पोर्टल को बनाने का कार्य जनवरी से चल रहा है और ये पोर्टल जल्द ही कार्य करना शुरू कर देगा। सदस्यों द्वारा फेक न्यूज़ के बारे में उठाए गए मुद्दों पर उन्होंने कहा कि अब तक पत्र सूचना कार्यालय ने 1200 से अधिक फैक्ट चेक कर लोगों को खबर की सत्यता के बारे में बताया है। देश के खिलाफ भ्रामक प्रचार करने वाले अनेक यूट्यूब चैनलों पर प्रतिबंध भी लगाया गया है। विज्ञापन कोड के तहत भी बत्तीस चैनलों के खिलाफ कार्यवाही की गई है। तो Sansad Samachar में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।